हाय दोस्तों, मैं iba electronics से बात कर रहा हूँ, एस के कासिम। और आज मैं एक L G L E D T V का जो पी सी बी है, इसमें शॉर्टिंग का प्रॉब्लम है पावर सप्लाई का। आज मैं यही आपको लोगों को रिपेयर करके दिखाऊंगा। रिपेयर करने से पहले मैं आप लोगों को तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि मेरे चैनल में आप लोग विज़िट किए हैं। छोटा चैनल है और आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया, चाहे इंडिया से देख रहे हैं, चाहे पाकिस्तान से या बांग्लादेश से, आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन भाई आज मेरे चैनल में नए आए हो, बिल्कुल सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि सब्सक्राइब करने से कोई पैसा नहीं लगता है। तो आप अगर सब्सक्राइब करके रखेंगे, हो सकता है आपके लिए मेरा यहाँ चैनल में आपको नई कुछ सीखने को मिला, तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना ना भूले। और अगर वीडियो मेरा अच्छा लगे तो एक ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और फुल वीडियो वॉच कीजिएगा। देखिए, मैं पीसीबी को चला के दिखाता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। मैंने इसको सीरीज़ बल्ब में लगा दिए हैं। देखिए, मैं इसमें इसका प्लग लगा रहा हूँ। और कभी भी अगर आप कोई भी पावर सप्लाई रिपेयर कर रहे हैं तो बिल्कुल सीरीज से चेक करें। तो चलिए मैं इसको लगा देता हूँ करंट पे और देखिए इसका पोजीशन क्या है। देखिए, मैंने ये लगा दिया। देखिए, ये बिल्कुल शॉर्टिंग बता रहा है। तो मैंने सारा कुछ चेक किया, इसका रेक्टिफायर चेक किया तो इसका फ्यूज कटा हुआ था, तो फ्यूज़ के जगह में ही मैंने इस बल्ब को सीरीज़ में लगा दिया। तो बाकी का और कुछ शॉर्टिंग नहीं मिला हमको, एस टी आर शॉर्टिंग मिला। तो सबसे पहले दोस्तों मैं एस टी आर को चेंज करूंगा और अच्छी तरह से शॉर्टिंग चेक कर लेनी है, ताकि शॉर्टिंग अगर आपको मिल जाए तो आप जल्द से जल्द रिपेयर कर सकें और फॉल्ट जल्दी से जल्दी पकड़ा जाए। तो मैंने तो सबसे पहले इसका एस टी आर चेंज करूंगा, उसके बाद ही आगे बढ़ूंगा। तो एस टी आर को चेंज करने से पहले देखिए इसका पोजीशन देखिए, एस टी आर के जगह ये कैपेसिटर लगा हुआ है, तो पेंच को मैं खोल नहीं पाऊँगा। तो इसके लिए इसका सबसे पहले मेन फिल्टर कैपेसिटर को हमको निकालनी होगी। निकालने के बाद ही एस टी आर को मैं निकाल पाऊँगा। तो आप वीडियो में बने रहें ताकि इस प्रॉब्लम में क्या क्या फॉल्ट हो सकता है मैं दिखाऊंगा आपको। तो मैंने इसका कैपेसिटर निकाल दिए हैं और अब एस टी आर को निकालूंगा मैं। एस टी आर चेंज करने के बाद ही पता चलेगा आगे और कुछ फॉल्ट है कि नहीं। तो मैंने एस टी आर को निकाल लिया है, देख सकते हैं आप। इसका जो नंबर है पैंसठ चौवन। तो मैं इसका ऑल्टर तो नहीं है मेरे पास, तो एक मेरे पास वही पड़ा हुआ है तो वही लगाऊंगा। चलिए मैं इसको चेंज कर लेता हूँ फटाक से। देखिए इसका नंबर शायद आपको दिख रहा होगा। तो चलिए मैं वीडियो को आगे बढ़ाता हूँ, क्योंकि आप लोगों का कीमती समय आप लोग दे रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। और देखिए मैं एस टी आर को खोल चुका हूँ। अब इसका नया एस टी आर मैं लगाऊंगा यहाँ। अब पावर सप्लाई में शॉर्टिंग क्यों आता है? हो सकता है पावर के ज़्यादा आने के वजह से हो सकता है, कहीं स्पार्क हुआ उसके वजह से हो सकता है। तो मैं इसको लगा चुका हूँ और इसका कैपेसिटर को भी मैं लगा रहा हूँ। बिल्कुल धीरे धीरे काम करनी है। आप अगर जल्दबाजी से काम करेंगे तो कोई भी चूक हो सकता है और आपको या कोई कोई भी रिपेयर कर रहा है तो उसको नुकसान झेलना पड़ता है, क्योंकि ये एस टी आर क्या होता है, थोड़ा सा भी गलती हो जाए तो फिर से आपका शॉर्टिंग हो सकता है। तो इसको मैं टाँका लगा लेता हूँ, उसके बाद ही आगे बढ़ पाऊँगा और आपको मैं ज़रूर दिखाऊँगा इसको। तो आप लोग बिल्कुल हड़बड़ा के काम ना करें और बिल्कुल सावधानी से काज करें। और यहाँ जो आपको देख लेनी है आसपास के जो कैपेसिटर छोटा छोटा है और जो नॉन प्रायोरिटी कैपेसिटर है उसको भी शॉर्टिंग चेक करना है। इसके आमने सामने जेनर भी होता है, उसको भी ज़रूर से ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि अक्सर क्या होता है ये शॉर्टिंग के वजह से बहुत कुछ शॉर्टिंग हो जाता है। तो उसको भी आसपास का भी सब पार्ट आपको देख लेनी है। तो मैं इसको स्टीयर लगा चुका हूँ और मैं फिर से इसको देखूँगा। देखिए अभी इसका पावर बिल्कुल शॉर्टिंग नहीं लग रहा, क्योंकि सीरीज बल्ब जल के बंद हो चुका है, आपने देखा होगा। तो चलिए इसका मैं वोल्टेज दिखा रहा हूँ आपको कि कैसे क्या होता है, कैसे बना कि नहीं बना। आगे का वोल्टेज जो आउटपुट के लिए वोल्टेज होता है, जो प्राइमरी सेक्शन से सेकेंडरी में वोल्टेज आता है आउटपुट में, वही मैं दिखा रहा हूँ आपको। और ये इसका ग्राउंड मैं देख लेता हूँ, ये ग्राउंड है और मैंने ग्राउंड में एक को लगा लिया है। और देखिए एक सौ तिरपन वोल्टेज आउट हो रहा है।
तो मुझे तो लग रहा है कि ये थोड़ा ज़्यादा है। तो अभी फ़िलहाल लोड भी नहीं है, तो मैं थोड़ी देर वेट कर लेता हूँ। अक्सर ये देखा जाता है कभी-कभी कि वोल्टेज थोड़ा अभी तो ज़्यादा लग रहा है, हो सकता है बाद में बढ़ जाए। तो मैं और एक बार इसका वोल्टेज चेक करूँगा और इसका प्राइमरी में जो वोल्टेज है उसको भी मैं चेक करूँगा कि ज़्यादा क्यों है। तो और एक बार मैं लगाया, देखिए अभी सेवेंटी वन हो गया, वन सेवेंटी वन, देखिए देखिए कैसे बढ़ गया। तो इस वोल्टेज को कैसे ठीक करें, एक्सेस वोल्टेज। चलिए मैं इसका पावर वोल्टेज पावर सप्लाई के इन में मैं चेक करता हूँ। ये तो फिल्टर कैपेसिटर है, फ़िलहाल सही है ये। और थोड़ा मेरा वोल्टेज के कारण थोड़ा ये कम है। तो देखिए इसका जो फीडबैक है ये थोड़ा हाई लग रहा है हमको, ये यहाँ करीब ट्वेंटी होना चाहिए और यहाँ जो नौ दिखा यहाँ करीब चार पाँच के आसपास होना चाहिए था, लेकिन इसमें देखिए नौ है और इधर मतलब ऑप्टो कपलर के तीन और चार पिन में इतना ज़्यादा वोल्टेज नहीं आने चाहिए। तो मैं इस ऑप्टो कपलर को चेंज कर लेता हूँ फटाफट, उसके बाद ही मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए मैं इसको चेंज करके आपको दिखाता हूँ कि इसका वोल्टेज सही हुआ कि नहीं हुआ। तो ऑप्टो कपलर को मैं निकाल चुका हूँ, देखिए ये है ऑप्टो कपलर, और मैं दूसरा एक ऑप्टो कपलर लगा रहा हूँ क्योंकि ऑप्टो कपलर का बहुत ज़्यादा काम होता है यहाँ, क्योंकि ये फीडबैक के हिसाब से वोल्टेज आउट करता है। तो आउटपुट में ज़्यादा वोल्टेज निकाल रहा तो तो अंदर में भी फीडबैक जितना दिया जा रहा है वैसे ही। तो चलिए मैं फिर से ऑप्टो कपलर चेंज करने के बाद मैं आपको दिखाऊँ, देखिए एक सौ अड़तीस, ये लगभग अभी सही लग रहा है। ये एक सौ उनचालीस है, तो आपके सामने में देखिए एक सौ उनचालीस चालीस है, तो ये बिल्कुल सही है, ज़्यादा कुछ नहीं है। और कई कई सेट में देखा जाता है एक सौ तीस या एक सौ बीस भी दिखता है। तो आप देखिए अंदर का वोल्टेज में फीडबैक देखिए अभी चार हो गया, और इसका ये तीन नंबर पिन पे देखिए कितना है, अभी ट्वेंटी आ गया। तो लगभग अभी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसका जितना वोल्टेज आना चाहिए था तो ये करीब करीब सही है। देखिए और एक बार दिखाता हूँ, ये चालीस इकतालीस हुआ, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। तो एक बार मैं इसको सौ वाट का बल्ब जो है मेरे पास, वही मैं लोड दे के देखूँगा कि इसका वोल्टेज सही हुआ कि नहीं हुआ। तो चलिए मैं इसको मैं खोल लेता हूँ सीरीज़ को, और यहाँ मैं एक फ्यूज़ लगा दूँगा और उसके बाद आपको मैं दिखाता हूँ।
तो आउटपुट में मैं लगाऊंगा जहां एक सौ दस वोल्टेज होता है या एक सौ बीस या एक सौ ग्यारह, वो सर्किट के हिसाब से आउटपुट किया जाता है। तो एक ग्राउंड में और जहां एक सौ दस वोल्टेज निकलता है वहां मैं लगा दिया। और लोड देने के बाद मैं आपको वोल्टेज दिखा रहा हूँ। देखिए आप बिल्कुल वीडियो में बने रहें, स्किप मत कीजिए। और मेरे चैनल में अगर आप नए आए हो तो बिल्कुल सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए मैं इसको फिर से लगाया और देखिए मैं बल्ब लोड दे दिए हैं। और अब इसका वोल्टेज मैं चेक करता हूँ कि इसका वोल्टेज सही हुआ कि नहीं हुआ, क्योंकि बिना लोड में थोड़ा ज़्यादा दिखता है। और यहाँ लोड के हिसाब से देखिए एक सौ ग्यारह वोल्ट आ गया। देखिए एकदम परफेक्ट आ गया एक सौ ग्यारह वोल्ट। तो एक सौ ग्यारह वोल्ट आया, अभी सही हुआ। तो इसका और मैं देखूंगा आगे। इसका मैंने जब पीसीबी को खोल के लाया था तो इसका आउटपुट भी उड़ा हुआ था, तभी हमको समझ में आ गया था कि इसका शायद हो सकता है ज़्यादा वोल्टेज। तो ज़्यादा वोल्टेज के कारण आउटपुट शॉर्ट हुआ। आउटपुट शॉर्ट होने के बाद इसका एस टी आर शॉर्ट हो गया। तो आप देख सकते हैं एस टी आर को मैंने चेंज करने के बाद इसका हाई वोल्टेज शो किया। हाई वोल्टेज शो करने के बाद इसका ऑप्टोकपलर चेंज किया मैंने। ऑप्टोकपलर चेंज करने के बाद इसका वोल्टेज सही हुआ। अब जाके इसका आउटपुट जो शॉर्टिंग है, देखिए बिल्कुल एकदम शॉर्टिंग दिख रहा है। तो आप अब आप आउटपुट लगा सकते हैं, क्योंकि कभी भी अगर आप ज़्यादा वोल्टेज में बिना चेक किए लगा देंगे तो फिर से आपका आउटपुट उड़ सकता है। तो बिल्कुल ये ना करें, आउटपुट का वोल्टेज ज़रूर से ज़रूर अच्छी तरह से चेक कर ले, उसके बाद ही आउटपुट लगाए, नहीं तो आपका बार बार आउटपुट ट्रांजिस्टर उड़ने का बीमारी दिखने को मिलेगा। तो दोस्तों मैंने कैसे आउटपुट को लगा रहे और कैसे इसको फाइंड आउट किया, आप लोगों को ज़रूर समझ में आ गई होगी। जो भाई नए काम सीख रहे हैं अभी अभी, उनके लिए ये वीडियो मैंने बनाई। तो और उन लोगों को मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मेरे चैनल में अगर आप नए विजिट किए हो तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि अगला मैं वीडियो जब भी डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन आ सके। तो इसको मैं टाँका लगा रहा, देखिए इसको मैं टाँका लगाने के बाद कस्टमर का घर जाऊंगा इस पीसीबी को लेके, उसके बाद ही आपको मैं दिखा पाऊंगा। और यहाँ मैंने एक टू पॉइंट टू ओम्स का रेजिस्टेंस, जो लोड रेजिस्टेंस होता है, इसको मैंने खोल के रखा था, तो इसको मैं लगा देता हूँ।
लगाने के बाद मैं कस्टमर का घर जाऊंगा। कस्टमर का घर में जाके पीसीबी को सेट करने के बाद ही मैं आपको दिखा पाऊंगा कि इसका पिक्चर सही हुआ कि नहीं हुआ। तो अगर मेरे इन्फॉर्मेशन आपको कुछ अच्छा लगा और जो मैंने रिपेयर किया आपने देखा होगा, देखिए मैंने बिल्कुल कस्टमर का घर में आ गए और टीवी भी चल पड़ा। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गई होगी। Thank you दोस्तों, लाइक करना ना भूले, शेयर करना ना भूले। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि सब्सक्राइब फ्री है। Thank you दोस्तों, धन्यवाद, नमस्कार।